इस वीडियो में आप डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर के अंग्रेजी प्रश्न पत्र जो कि वर्ष 2021 में पूछा गया था उसका कंप्लीट सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। यदि आप वर्ष 2021 के अन्य सब्जेक्ट्स के प्रश्न पत्र और वर्ष 2019 और वर्ष 2020 में चतुर्थ सेमेस्टर में पूछे गए सभी प्रश्न पत्रों का कंप्लीट सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना ना भूलें। पहला प्रश्न पूछा गया था, who developed the direct method, यानी कि डायरेक्ट मेथड जो है उसकी खोज किसने की थी। तो ऑप्शन नंबर एक मैक्स मिलियन बर्लिट्ज इसका सही उत्तर हो जाएगा। पहले का ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर है। दूसरा प्रश्न है सेकेंडरी लैंग्वेज स्किल्स आर. जैसा कि आपको ज्ञात होगा लैंग्वेज सीखने के चार स्किल्स होते हैं, एल एस आर डब्ल्यू यानी कि लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, जिसमें से लिसनिंग और स्पीकिंग यानी कि किसी भाषा को सीखने के लिए सबसे पहले बच्चा उसे सुनेगा उस भाषा को और फिर बोलना सीखता है, तो वो होता है प्राइमरी लैंग्वेज स्किल, ठीक है। और सेकेंडरी लैंग्वेज स्किल की बात की जाए तो रीडिंग और राइटिंग जो होता है वह सेकेंडरी लैंग्वेज स्किल में आते हैं, यानी दूसरे का ऑप्शन नंबर तीन रीडिंग एंड राइटिंग इसका सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है she is eligible dash the post of a teacher, तो इसमें फिल हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन फॉर। चौथा प्रश्न है how many syllables are there in the word population. सबसे पहले सिलेबल्स समझ लेते हैं। किसी वर्ड को बोलते समय जितने बार हमें रुकना पड़ता है, थोड़े कम समय के लिए ही सही, जितना ठहराव होगा वर्ड को बोलने में उतना ही सिलेबल्स होगा। एक उदाहरण से समझिए, अगर मैं वर्ड बोलता हूँ स्टूडेंट यानी कि छात्र, ठीक है, स्टूडेंट्स, स्टूडेंट वर्ड में कुल कितने सिलेबल्स होंगे इनको जांचने के लिए आप बोल करके देखिए। पहले आप बोलेंगे स्टू, फिर थोड़ा देर के लिए रुकते हैं, फिर डेंट बोलते हैं, स्टूडेंट बोल करके देखिए, तो इसमें दो सिलेबल्स हो जाएंगे। इसी प्रकार से अगर मैं एक और वर्ड बोलूं कैट, तो आप पूरे झटके के साथ एक ही बार में पूरे वर्ड को, अ, उच्चारित कर पा रहे हैं, तो वो मोनोसिलेबल यानी उसमें सिलेबल की संख्या कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी। इसी प्रकार से अब वर्ल्ड पॉपुलेशन जो कि आपके पेपर में पूछा गया है, इसके बारे में अगर बात कर ली जाए तो आप बोल करके देखिए पॉपुलेशन, आप कितने बार रुकेंगे, पॉपुलेशन, पहला, अ, सिलेबल हो जाएगा पॉ, दूसरा हो जाएगा पू, तीसरा हो जाएगा ले और चौथा हो जाएगा शन। तो इसमें कुल सिलेबल्स की संख्या कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। तो चौथे का ऑप्शन नंबर टू कुल सिलेबल चार होंगे, सही उत्तर हो जाएगा। बात करेंगे पांचवें प्रश्न की, fill in the blank sentence आपको दिया गया if I were a rich man I dash you. इसका मतलब हो गया कि अगर मैं अमीर आदमी होता, इफ के साथ अगर आई और फिर वर का यूज किया जाता है तो यहाँ पर इच्छा प्रकट की जाती है कि अगर मैं, अ, अमीर आदमी होता तो मैं तुम्हारी मदद करता, ठीक है। ये पूरा कंप्लीट से, अ, सेंस बनेगा इसका। अब देखिए इसमें पहला और तीसरा दोनों ऑप्शन सही हो सकते हैं क्योंकि दोनों ही कंडीशन में प्रयोग किया जाता है। अब किस कंडीशन में कौन सा यूज होगा उसको मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ। जब अगर आपको ये बोलना रहे कि अगर मैं अमीर आदमी होता तो तुम्हारी मदद कर देता, अगर ये प्रेजेंट के सेंस में करना रहे कि अगर कोई ऐसा सिचुएशन बन गया जो कि आपको तुरंत उसकी मदद करनी होती, तो यानी प्रेजेंट वर्तमान की बात होती तो वहाँ पर वुड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया जाता है, ठीक है। इस हिसाब से देखा जाए तो पहला ऑप्शन सही उत्तर होगा। लेकिन अगर इसी सेंस को पास्ट के रेफरेंस में बोला जाए कि अगर मैं अमीर आदमी होता तो तुम्हारी मदद किया होता, अगर जो समय बीत चुका है उस समय को रेफरेंस में लेते हुए अगर बोला जाए तो वहाँ वुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है। तो पांचवे का पहला और तीसरा दोनों ऑप्शन सही हो सकता है। आयोग किसको सही उत्तर मानेगा ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। हालांकि पहले ऑप्शन की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा बनती है, क्योंकि अधिकतर केसेज में, अधिकांश बुक में आपको सिर्फ प्रेजेंट वाले कंडीशन को लेकर ही दिया गया रहता है और वुड के साथ फर्स्ट फॉर्म की बात की गई रहती है। थोड़ा आप स्टैंडर्ड बुक को पढ़ेंगे तो वहाँ पर वुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म की भी बात की गई रहती है। तो पहला तीसरा दोनों ऑप्शन सही है। ये प्रश्न आयोग के ऊपर छोड़ दिया जाता है कि वह किसको सही मानते हैं। बात करेंगे very short answer type questions की। छठा प्रश्न है, change the following sentence into complex sentence. यहाँ पर सेंटेंस आपको दिया गया, I know the writer of this book. Complex sentence की प्रॉपर्टी होती है कि एक मेन सेंटेंस होता है और दूसरा सेंटेंस उस पर डिपेंडेंट होता है, यानी कि एक स्वतंत्र वाक्य होगा और दूसरा उस पर आश्रित वाक्य होगा, अर्थ क्लियर करने के लिए उसका हेल्प लेगा, ठीक है। अब देखिए इसी को अगर मैं बोलूं I know the writer of this book, यानी कि मैं इस किताब के राइटर को जानता हूं। अगर मैं ये बोल दूं कि I know who is the writer of this book, तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा कि मैं जानता हूं इस बुक का लेखक कौन है। तो उस कंडीशन में देखिए पहला सेंटेंस आपका हो गया कि मैं जानता हूं, लेकिन आप क्या जानते हैं, तो इसके अर्थ के लिए दूसरे सेंटेंस कि इस बुक का लेखक कौन है उस पर आपको निर्भर होना पड़ रहा है। तो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स सेंटेंस इस प्रकार से बन जाएगा, I know who is the writer of this book. बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की तरफ, change the following sentence into passive voice. यहाँ पर एक्टिव वॉइस आपको दिया गया है, लॉर्ड रामा किल्ड रावण। यहाँ पर जो वर्ब है किल्ड, उसमें वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज की गई है, जिससे आपको आइडिया लग गया कि ये जो टेंस है वो पास्ट इंडिपेंडेंट टेंस का है, ठीक है। अब जब पैसिव में कन्वर्ट करना होगा तो आपको पास्ट कॉन्टिन्यूअस के हेल्पिंग वर्ब को यूज करना होगा। पास्ट कॉन्टिन्यूअस में हेल्पिंग वर्ब वाज या फिर वर लगता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपका ऑब्जेक्ट रावण हो गया, जिसको पहले आप लिखेंगे तो आपका हो जाएगा रावण, और रावण के अनुसार ये सिंगुलर है तो वाज का प्रयोग होगा, तो हो जाएगा रावण वाज। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म किल है तो उसका थर्ड फॉर्म किल्ड हो जाएगा, Ravan was killed by Lord Rama. आपका पूरा सेंटेंस हो जाएगा Ravan was killed by Lord Rama. आठवां प्रश्न पूछा गया है, change the following sentence into past indefinite tense, यानी दिए गए वाक्य को पास्ट इंडेफिनिट टेंस में कन्वर्ट करो, ठीक है। यहाँ पर आपको वाक्य दिया गया I draw a beautiful painting, यानी कि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया गया है। इससे आपको आइडिया लग गया कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है, जिसका अर्थ हो जाएगा कि मैं एक सुंदर पेंटिंग बनाता हूँ, ठीक है। अब जब इसको पास्ट इंडेफिनिट में कन्वर्ट करना होगा तो पास्ट इंडेफिनिट में आपका वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज किया जाता है। तो ड्रा जो कि मेन वर्ब है उसका सेकेंड फॉर्म ड्रू होता है, डी आर ई डब्ल्यू। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस बन जाएगा I drew a beautiful painting. बात करेंगे नौवें प्रश्न की, combine the following sentence into compound sentence. और यहाँ पर वाक्य आपको दिया गया है the captain lost his temper. अगला सेंटेंस है the players also did so, यानी कि जो कैप्टन है उसने अपना आपा खो दिया और जो प्लेयर्स थे उन्होंने भी ऐसा ही किया। तो इसको कंपाउंड में एक ही सेंटेंस में बनाना है। कंपाउंड सेंटेंस में दो इंडिपेंडेंट क्लॉज होते हैं, यानी कि दो वाक्य होंगे जो कि दोनों एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं और एक कंजंक्शन के माध्यम से वो आपस में जुड़े होते हैं। अब देखिए इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, the captain and the players lost their temper. अब यहाँ पर देयर इस वजह से यूज होगा क्योंकि the captain और the players दोनों की बात हो रही है, इस वजह से यहाँ पर there use होगा। इस सेंटेंस को आप कंपाउंड में इस प्रकार से भी बना सकते हैं कि the captain as well as the players lost their temper, यानी कि कैप्टन और खिलाड़ियों ने अपना आपा खो दिया। इन दोनों सेंटेंस को हमने जोड़ दिया, लेकिन दोनों एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हैं, स्वतंत्र हैं। अगर आप दोनों को अलग भी करेंगे तो दोनों का मतलब आप अलग-अलग निकाल सकते हैं कि कैप्टन ने भी अपना आपा खो खोया और खिलाड़ियों ने भी अपना आपा खोया, दोनों एक दूसरे से स्वतंत्र हैं। तो इस प्रकार से आप इसको बना सकते हैं। दसवां प्रश्न है what do you mean by structural approach, यानी कि स्ट्रक्चरल अप्रोच से आप क्या समझते हैं। तो डायरेक्ट मेथड का अल्टरनेटिव के रूप में स्ट्रक्चरल अप्रोच को देखा जाता है। डायरेक्ट मेथड में जिस प्रकार से आप मदर टंग हिंदी सीखे हैं, यानी कि आपका एनवायरनमेंट ही हिंदी का था, इस वजह से आप आसानी से उसको एक ऑक्यूपाई कर पाए। उसी प्रकार से अगर स्ट्रक्चरल अप्रोच की बात की जाए तो एक स्ट्रक्चर का मतलब होता है ढांचा, यानी कि एक पहले से प्री प्लान्ड ढांचे की बात की जाती है इसमें। जैसे कि अगर अंग्रेजी भाषा की बात की जाए तो यहाँ पर पहले से एक सेंटेंस का पैटर्न बना हुआ कि सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद से हेल्पिंग वर्ब आएगा, फिर मेन वर्ब आएगा, फिर ऑब्जेक्ट आएगा। तो ये एक पैटर्न बना हुआ है, स्ट्रक्चर बना हुआ है, इसी के अनुसार बच्चों को भाषा सिखाई जाएगी। तो यही स्ट्रक्चरल अप्रोच है कि एक सिस्टमेटिक पैटर्न सेंटेंस का होता है, शब्दों का एक क्रम होता है, उसके माध्यम से बच्चों को अंग्रेजी भाषा के बारे में सिखाया जा सकता है। इन सबको आप छोटे-छोटे सेंटेंसेस में लिख सकते हैं अंग्रेजी में। ग्यारहवां प्रश्न है करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंस, और वाक्य आपको दिया गया है can you give me few apples, क्या तुम मुझे कुछ सेब दे सकते हो। इसको सही करने के लिए आपको फ्यू से पहले ए लगाना होगा। आप लोगों ने कई जगह देखा होगा कि फ्यू से पहले द का भी यूज किया जाता है। थोड़ा सा डिफरेंस आप समझ लीजिए। ए फ्यू का यूज तब किया जाएगा जब कुछ सेब ही मांगे जाएं, पूरे सेब ना मांगे जाएं। लेकिन द फ्यू अगर यूज हो जाएगा तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि कुछ सेब्स हैं और आपने सभी सेब मांगे हुए हैं। तो ये सेंस के ऊपर डिपेंड करता है कि आप ए फ्यू का यूज करेंगे या फिर द फ्यू का यूज करेंगे। यहाँ पर कुछ सेब मांगा जा रहा है, यानी कि सभी सेब में से कुछ सेब मांगने की बात हो रही है, इस वजह से अ फ्यू का यूज होगा और आपका करेक्ट सेंटेंस हो जाएगा can you give me a few apples. बात करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस की। बारहवां प्रश्न है, what are the objectives of teaching prose. Prose का हिंदी मीनिंग होता है गद्य, ठीक है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि गद्य पढ़ाने के क्या कुछ एम यानी ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। तो इसका ऑब्जेक्टिव आप लिख सकते हैं टू डेवलप देयर इमेजिनेशन, यानी बच्चों में, अ, इमेजिनेशन को बढ़ावा देने के लिए, to enjoy reading and writing, बच्चों को पढ़ने और लेखन कौशल को एंजॉय करने के लिए। तीसरा आप लोग लिख सकते हैं to enrich their active and passive vocabulary, यानी कि उनमें शब्दावली, शब्दों का ज्ञान कराने के लिए। इसके अलावा to understand the passage and grasp its meaning, यानी कि गद्य को पढ़ करके उसका अर्थ ग्रहण करने के संदर्भ में। और आगे आप लिख सकते हैं to enable students to understand the passage by silent reading, यानी कि मौन वाचन के तहत वह गद्य को समझ सकें, इसको, अ, उनमें समझ उत्पन्न करने के लिए प्रोज टीचिंग यानी गद्य शिक्षण इंपॉर्टेंट है। अब बात करेंगे तेरहवें प्रश्न की, write down the steps of poetry teaching, यानी कि कविता शिक्षण के क्या कुछ स्टेप्स हैं उनको आपसे पूछा जा रहा है। पोएट्री टीचिंग के कुल आठ स्टेप्स होते हैं। पहला, रीड द पोएम अलाउड, यानी कि शिक्षक कविता का तेजी से सस्वर वाचन करते हुए बच्चों को बताएगा। उसके बाद से identify the identify and define words the student do not know, यानी बच्चे कौन से शब्दों का अर्थ नहीं जानते हैं उनको शिक्षक पहले आइडेंटिफाई करेगा। तीसरा स्टेप होता है read the poem aloud again, यानी फिर से टीचर पूरे पोएम को तेजी से सस्वर वाचन करते हुए बच्चों को सुनाएगा। चौथा होता है समराइज द पोएम, यानी पूरे, अ, कविता के भाव को, अ, शिक्षक बच्चों को बताएगा। उसके बाद होता है डिस्कस द पोएम, बच्चों से शिक्षक डिस्कस करेगा पोएम्स के बारे में। उसके बाद से छठवां स्टेप होता है ask students for their experiences, यानी कि बच्चों का उस कविता पर क्या अनुभव रहा है इसके बारे में शिक्षक बच्चों से पूछेगा। सातवां होता है मेमोराइज द पोएम, यानी कि कविता को बच्चे, अ, मेमोराइज करेंगे, याद करेंगे। और आठवां होता है रिसाइट द पोएम, यानी कि शिक्षक बच्चों से कविता को सुनेगा। तो ये आठ स्टेप्स होते हैं पोएट्री टीचिंग के। चौदहवां प्रश्न है, write a letter to your friend congratulating him on his success in the PMT examination. तो आपको एक, अ, लेटर लिखना था बेसिकली, अ, अपने मित्र को बधाई देते हुए कि उसने पीएमटी एग्जामिनेशन में सक्सेस हासिल कर ली है, तो आपको बधाई देते हुए एक पत्र लिखना था। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने अच्छे से लिख लिया होगा। पैटर्न आप लोग को पता है, सिर्फ बीच का कंटेंट ही आप लोग को लिखना था। पंद्रहवां प्रश्न है, write a paragraph on the effects of COVID nineteen in about fifty words, यानी कि कोविड नाइन्टीन के प्रभाव को 50 शब्दों में आपको लिखना था, तो आप छोटे-छोटे शब्दों, वाक्यों में कोविड नाइन्टीन के इफेक्ट्स को लिख सकते थे, क्योंकि इससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया था और आर्थिक स्थिति से पूरा देश एक तरीके से जूझ रहा था। इसके अलावा आप लोग लिख सकते हैं कि मास्क का प्रयोग और आपसी दूरी का विशेष ध्यान रखा जा रहा था। ये सब चीज़ें छोटी-छोटी करके वाक्यों में आप अंग्रेजी में ट्रांसलेट करके लिख सकते हैं। सोलहवां प्रश्न है, change the following sentences into indirect speech. पहला सेंटेंस आपको दिया गया, the teacher said to the students shut the door, तो आपका हो जाएगा the teacher ordered the students to shut the door, ठीक है। और दूसरा पूछा गया था Mohan said to Ram where do you live, तो इसका आपका हो जाएगा Mohan asked Ram where he was lived. बात करेंगे सत्रहवें प्रश्न की, fill in the blanks with correct preposition. पहला आपको पूछा गया है he was ashamed dash his dirty hands, मतलब वह अपने गंदे हाथों के लिए शर्मिंदा था। तो यहाँ पर अशेम्ड के बाद प्रीपोजिशन ऑफ यूज किया जाएगा, तो पहले में ऑफ फिल हो जाएगा। दूसरा है a mother has a great affection dash her child, यानी कि एक माता को उसके बच्चे से बहुत लगाव होता है। अफेक्शन के साथ हमेशा फॉर का यूज किया जाता है, तो दूसरे में हो जाएगा a mother has a great affection for her child. बात करेंगे अठारहवें प्रश्न की, use the following phrases in the sentence of your own so as to bring out their meaning clearly, यानी कि जो फ्रेजेस दिए गए हैं इनको आपको अपने सेंटेंस में यूज करना है ताकि इसका मीनिंग क्लियर हो। पहला है a red letter day. A red letter day phrase की मीनिंग की बात की जाए तो इसका मतलब होता है कि एक विशेष दिन, स्पेशल दिन, जिस दिन जो कि याद किया जाता है किसी महत्वपूर्ण घटना के लिए या फिर कुछ अच्छा होने के संदर्भ में। तो इसका वाक्य प्रयोग आप इस प्रकार से लिख सकते हैं कि the day that I started my journey towards my career was a red letter day for me, यानी कि जिस दिन मैंने अपने करियर की शुरुआत की थी वह दिन मेरे लिए विशेष दिन था, यानी कि कुछ अच्छा हुआ था, तो इस सेंस में आप प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा है at any rate. At any rate phrase का use at any cost phrase के तरह ही किया जाता है, यानी कि किसी भी कीमत पर। तो इसका वाक्य प्रयोग आप लोग लिख सकते हैं इस टाइप से कि I promise to be there at any rate, मतलब कि मैं वादा करता हूं कि मैं वहां किसी भी कीमत पर रहूंगा। दोस्तों यहाँ पर आपका अंग्रेजी का पूरा प्रश्न पत्र सॉल्व हो चुका है। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा। साथ ही वर्ष 2021 के अन्य सब्जेक्ट्स के प्रश्न पत्र का कंप्लीट सॉल्यूशन और 19 और 2020 में पूछे गए चतुर्थ सेमेस्टर के सभी प्रश्न पत्रों का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।